हेलो एवरीवन, केवल और केवल मैंने सर सर की स्माइल से ही मैं यहाँ भोपाल आया हूँ, फिदा हो गया सर।
एक और स्टूडेंट से मिलते हैं, अनुज, जो महोबा यूपी से हैं और इनका रैंक है 486 और इनको एनआईटी जमशेदपुर अलॉट हुआ है। तो अनुज, सबसे पहले तो आपको रैंक और कॉलेज दोनों के लिए कॉन्ग्रेचुलेशन।
Thank you sir.
और अनुज की जो सक्सेस जर्नी है वो अनुज बताएगा। आप क्योंकि बहुत छोटी सी जगह से आए हो, वहां पर नॉर्मली बच्चे कुछ सोचते नहीं है ज्यादा, तो आपको कैसे इसकी अवेयरनेस हुई कि मुझे NIMCET करना है, कब सोचा, कैसे प्रिपरेशन की और क्या रूटीन रहा आपका, ये पूरा आप मैं चाहूंगा बच्चों को बताओ।
जी सर। हाँ बिल्कुल sir. Hello everyone, my name is ANUJ KUMAR and I am from Uttar Pradesh, Mahoba district. और, और यहाँ जो इम्पेटस में पहुँचने का जो रीज़न है वो खैर इससे पहले मैं एक चीज़ और बताना चाहता हूँ कि मुझे जो इम्पेटस मतलब एनआईटी की जो जानकारी थी वो मुझे आ, मैं जब ग्रेजुएशन में था तो थर्ड ईयर हो गया था अप्रॉक्स, तो मुझे तब जाके पता चला था कि यार ए, मतलब NIMCET जैसा भी कोई एग्ज़ाम होता है। लेकिन मुझे इस और इससे आगे मतलब कुछ भी पता नहीं था कि यार मतलब कैसे क्या प्रोसेस रहती है इसकी। तो फिर मैंने जितने भी रिसोर्सेस हैं उनसे बात की, कोचिंग वगैरह जितनी भी सारी इंस्टीट्यूट हैं वहाँ एक दो जगह विजिट भी किया। और फिर इसके बाद मुझे पता चला कि यहाँ एक हासिफ खान का एक स्टूडेंट यहाँ पढ़ता था, वहाँ यहाँ, यहाँ से वो तीन साल का वो बीसीए कर रहा था और साथ ही साथ अपनी NIMCET की प्रिपरेशन कर रहा था। तो उसके लिए तो अच्छा मौका था कि वो स्टार्टिंग से ट्वेल्थ बिकॉज हो सकता है उसको अवेयर हो गया हो तो इस वजह से वो आ गया। लेकिन मेरे से थोड़ा बहुत फॉल्ट हो गया कि मैं मुझे थर्ड ईयर के बाद ही मालूम चला। लेकिन कोई बात नहीं, ज़िंदगी अभी बहुत बड़ी है, कुछ करना करके दिखाना है। तो फिर मैंने उससे हासिफ से बात की तो फिर पता चला कि जब मैंने हासिफ से बात की तो मतलब मैं देखूं अगर तो मैं अगर सुबह मॉर्निंग से नौ बजे उसको फ़ोन ट्राई कर रहा हूं और वो रात आठ बजे तक उठा ही नहीं रहा। मैंने कहा यार मतलब इतना बंदा यार, मैं उससे सीनियर हूँ, बड़ा हूँ, तो यार इसको एक बार तो लगना चाहिए था कि यार इसके अनुज भाई का फ़ोन आ रहा है तो एक पिकअप कर लूँ। लेकिन अब जैसे ही उसने मतलब ये इसका ये रीज़न था, बाद में पता चला कि इम्पेटस में यहाँ आके आपको करीब करीब बारह चौदह घंटे की पढ़ाई करनी पड़ती है और तीन चार घंटे की जो क्लासेस होती हैं वो सरस सर और प्रतीक सर द्वारा कराई जाती हैं। तो फिर यहाँ आके मुझे पता चला, फिर मैंने हासिफ से बात की तो फिर धीरे धीरे फिर सरस सर से कांटेक्ट हुआ। फिर मैं फिर मैंने अपना सोचा कि थोड़ा और भी मतलब ये मतलब हासिफ से बात करने के बाद भी तीन चार दिन काफ़ी डिस्कशन किया घर पे। तो फिर बोले घर वाले कि मतलब हाँ जा सकते हो और भोपाल ज़्यादा दूर ही नहीं है, मतलब अच्छा एरिया है। और इवन मेरे जो बड़े ब्रदर्स हैं उनके भाई दोस्त लोग भी यहाँ रहते थे। तो फिर मैंने उनसे पूछा कि यार ये Impetus Gurukul नाम का एक इंस्टीट्यूट है, तो वो कहाँ पड़ता है, कैसा कहाँ पड़ता है? बोले पास ही में है, कोई ज़्यादा दूर नहीं है। तो फिर मैंने कहा अच्छा है, तो आप लोगों फिर मैं पापा के साथ में आ गया यहाँ पे। तो बड़ा मतलब लग रहा था कि कोई अच्छी जगह पहुँचने जा रहा हूँ, क्योंकि भोपाल मेरा फर्स्ट विजिट था उस टाइम। तो मैंने कहा मतलब सर से मिलेंगे। वैसे अगर देखा जाए तो सर बहुत ही अच्छे इंसान हैं और बहुत ही सुंदर पढ़ाते हैं। तो इवन मैं जब अपने पापा के साथ यहाँ विज़िट किया तो फिर मैंने मैं खड़ा था नीचे यहाँ इस बिल्डिंग में, थ्री फ्लोर का बिल्डिंग है ये। तो मैं नीचे खड़ा था तो मैंने हासिफ को फ़ोन लगाया, मैंने कहा यार मैं पहुँच गया हूँ, आप कहाँ पे हो और मुझे मिलना है। तो बोला कि आ जाओ ऊपर आप। अच्छा, मैंने कहा ठीक है, मिलते हैं। तो मैं जैसे ही ऊपर आया तो फिर मैंने सर सरस सर को मतलब सरस सर थोड़ा और गार्जियंस भी थे, तो मैंने कहा थोड़ा पापा से कहा वेट कर लेते हैं, थोड़ा और अंदर गार्जियंस बात चलिए। तो फिर मैं और पापा जैसे केबिन में एंटर किए तो फिर सरस सर से बहुत सारी बातें हुई और बहुत ही अच्छे इंसान है सर। और और जैसे ही मैंने मतलब मैंने कहा सर मैं आसिफ खान के बिहाफ पे आया हूँ, इसी से मुझे आपके इंस्टीट्यूट की जानकारी मिली है। तो सर सर बोले बहुत अच्छी बात है और बेटा क्या मतलब क्या कर लियो? मैंने कहा सर बीएससी सीएस कर चुका हूँ और ये इस बात का अफसोस है कि मुझे अभी थर्ड ईयर में आपके इंस्टीट्यूट की जानकारी मिली है, NIMCET जैसा भी कोई एग्ज़ाम होता है। तो मैंने कहा सर सर बोले कोई बात नहीं बेटा, अच्छी बात है, यहाँ पे भी मतलब अवेयरनेस अभी धीरे धीरे क्या थी उस उस टाइम जब मैं 2019 में डिग्री हो गया था तो अवेयरनेस थी, लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं थी, क्योंकि because अगर देखा जाए तो यही ऐसा ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जो Impetus Gurukul, ये मतलब पूरे इंडिया के स्टूडेंट्स को अवेयर कराता है कि यह NIMCET जैसा कोई अच्छा एग्ज़ाम होता है। आपको अगर आप अपनी लास्ट डिग्री लेनी है तो आप एनआईटी से ले सकते हो। बहुत ही अच्छी इंस्टीट्यूट कहलाती है एनआईटी। और इंडिया में देखा जाए तो केवल ग्यारह एनआईटी मतलब जो एमसीए कंडक्ट कराती हैं, तो उनमें से फिर मैंने ऐसी बात की तो फिर सर सर फिर अपना एडमिशन कराया। तो फिर मैंने कहा मतलब मैं झांसी से मैंने अपना डिग्री किया था चंद्रशेखर कॉलेज से। तो फिर यहाँ अकेले आया था पापा के साथ में, तो फिर रुकने का पूछा सर सर से, तो बोला बोले सर सर कि आ, कुछ दिक्कत नहीं है बेटा, आप आ, आ, कुछ लेके आए हो या फिर नहीं। मैंने कहा सर अभी तो कुछ लेके आए नहीं है। बोले ऐसा क्यों कर, ऐसा क्यों बोला आपने? <laughs> बोले आपको तो मतलब अपने कपड़े वगैरह लेने चाहिए, आके ले मतलब आ, लेके आना चाहिए था। तो मैंने कहा सर अभी तो हम खैर पूछने आए हैं, अब जैसा भी अगर मुझे अच्छा लगा तो मैं कर लूँगा। लेकिन बाकी में मुझे बहुत ही अच्छा लगा उस दिन, और मतलब अंदर से एक आ, मतलब कुछ करने का जज्बा वो उत्पन्न हुआ। और फिर मैंने सर सर से फिर मैंने पूरा कंफर्म कर लिया मतलब कैसे क्या करना है। और फिर हॉस्टल वगैरह भी मैंने विज़िट किए, तो फिर लेकिन मुझे हॉस्टल में रहना बाकी में पसंद नहीं है, because वहाँ की मुझे खाना पीना रहन सहन, थोड़ा रहन सहन तो बोल सकते हो ठीक ठाक रहता है, लेकिन खाना पीना मुझे अपने मन का अच्छा लगता है और मैं कुकिंग भी बड़ा अच्छा कर लेता हूँ। और तो फिर मैं पूछ के अपना और मैं फिर हम पापा चले आए, तो फिर फिर बिलाताल आए अपने। तो फिर हम लोगों ने फिर घर पे बात की कि यार इतनी इतनी फ़ीस है, बताओ क्या करना है। और अपन लोग दूसरे इंस्टीट्यूट में भी गए हैं, तो दूसरे इंस्टीट्यूट में मतलब मुझे इतना इंस्टीट्यूट ठीक था, सेटिंग अरेंजमेंट भी ठीक था, लेकिन जो एक बात है ना कि मतलब जो टीचर में देखने को कुछ मिला है तो वो फर्स्ट टाइम मेरे सरस सर थे। और बाकी में मुझे बहुत ही उन इनसे एनर्जी मिली है सरस सर से। और और मैं फिर इस कारण से मैं इम्पेटस आया और ऐसे अपनी जर्नी का मैंने आपको बताया कि इस तरह से मैंने ज्वाइन किया। तो मैं आज बहुत ही खुश हूँ और मेरा ये सेकंड अटेम्प्ट था। हालांकि फर्स्ट अटेम्प्ट में अनफॉर्चुनेटली मुझसे थोड़ा लो परफॉर्मेंस मेरी हो पाई, क्योंकि मैंने यहाँ इंस्टीट्यूट में रह के करीब करीब छः सात महीने ही प्रिपरेशन कर कर पाई थी। तो कोविड के चलते जो ये कंडीशन हो गई थी, तो फिर थोड़ा मतलब यहाँ कोचिंग में आना कम हो गया था। लेकिन आप आ सकते थे, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन हम थोड़ा दूर रहते थे, करीब करीब तीन चार किलोमीटर। तो वहाँ से सुबह से उठना, वाहन नहीं मिल रहे थे क्योंकि कोविड के चलते मतलब रेड बसेस जो यहाँ पे चलाई जाती हैं तो वो काफ़ी मात्रा में बहुत कम हो चुकी थी। और हमारे एरिया में तीन दो एक दो बसें ही यहाँ एमपी नगर तक आती हैं। तो फिर मतलब सोचा कि यार अब क्या करना चाहिए यार, इंस्टीट्यूट में तो छः सात महीने ही पढ़ाई हो पाई, लेकिन छः सात महीने मतलब इस तरह से पढ़ाई की कि मतलब सुबह मतलब घर पे जो रहते थे ना, तो मतलब कब उठ रहे कब उठ रहे कब उठ रहे कुछ पता ही नहीं था। और यहाँ आके मतलब ये लगा कि मतलब पैसा अच्छा था, मतलब कोचिंग बहुत मतलब ठीक था, मतलब इतना भी वो बर्डन नहीं था मेरे पापा के ऊपर, वो खुशी खुशी पैसे दे सके। और मैं पापा को thank you बोलना चाहता हूँ कि आज मैं इस मुकाम पर पहुँचा हूँ सिर्फ और सिर्फ आपकी वजह। और अगर आप उस समय थोड़ा नर्वस हो जाते या फिर इन गिन करने लगते कि मतलब बेटा थोड़ा देख लो, अगर ऑनलाइन आप खरीद सको तो, तो पढ़ के आप मतलब घर पे भी दे सकते हो, ऐसी बात नहीं है। बच्चे आजकल दे भी रहे हैं, बहुत ही अच्छी बात है because of Saras sir, क्योंकि Impetus Gurukul इतना फैल ही चुका है। तो यहाँ मतलब सरस सर स्पेशली बोलते हैं कि यहाँ आने की ज़रूरत ही नहीं है। अगर आपके यहाँ घर घर में माहौल है तो आप वहाँ देखे डेफिनेटली आप अपना हंड्रेड परसेंट रिजल्ट दे सकते हो, बट कंसिस्टेंसी मायने रखती है हर चीज़ में। तो आप डिसिप्लिन होके और अपना कंसिस्टेंसी एक फोकस रहना चाहिए कि यार मेरे को NIMCET में निकालना है, इस बार फोड़ना है, फोड़ना है, फोड़ना है, कैसे भी करके। तो आप घर पे रह के आराम से दे सकते हो। मैं ज़रूरी, मैं आपको ज़रूर मतलब ऐसा नहीं कहूँगा कि आपको इम्पेटस ऑफलाइन आना ही ज़रूरी है, ये कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मतलब बच, दो, दो प्रकार के बच्चे होते हैं, मतलब जिनको डंडा करके पढ़ाया जाए या फिर जो नॉर्मली है ना वो you know, तो फिर जो जिनको मतलब डंडा करके पढ़ाया जाए या फिर मतलब जो खुद से नहीं पढ़ते हैं, तो उनको यहाँ आना मैं कहूँगा कि आप यहाँ आ सकते हो। और बहुत ही अच्छा मुझे यहाँ पे लगा है सर, बहुत ही अच्छा इंस्टीट्यूट है और इसके लिए मैं बहुत ही शुक्रगुजार हूँ और वाकई में बहुत ही अच्छे से पढ़ाई की है। और सर एक बात और मतलब बोलना चाहूँगा कि ये मतलब सर एक छोटी सी कहानी है। जैसे ये नाई की दुकान थी सर, तो मतलब नाई की दुकान में एक जो नाई काट, नाई, बाल काट रहा था एक बंदे के, तो, तो नाई मतलब अचानक से मतलब जैसे बोल, जैसे बाल की दुकान में चलते रहते तो कुछ मतलब टॉपिक उठ गया, टॉपिक उठ जाता है पॉलिटिक्स के, मान के चलो टॉपिक उठ जाते हैं, दो चार बंदे बैठे रहते हैं, बड़े बुजुर्ग लोग बैठे थे वहाँ पे, तो बोले यार बिहार में ये सब बाढ़ आ रही है, मतलब ये दुनिया में जो प्रलय हो रहा है, मतलब ये मतलब तो यार मतलब क्या समझ में आता है इससे। नाई बोला, वो नाई बोला कि यार मुझे तो इससे मतलब दुनिया में है भगवान तो है ही नहीं, भगवान नाम की कोई चीज़ ही नहीं है, अगर भगवान होते आप खुद सोचिए तो मतलब ये सब होता। तो अच्छा, तो मतलब एक बुजुर्ग बैठा था, तो वो मतलब बाल कटवा के अपना निकल ही रहा था, तो वहाँ सामने से एक बंदा आ रहा है, मतलब काफ़ी बुजुर्ग, बाल बड़े, मतलब बहुत ही ज़्यादा वो मतलब दाढ़ी बड़ी, तो मतलब तो उसने मतलब वो जो बुजुर्ग व्यक्ति था तो उसने नाई को बुलाया, बोले देखिए सर ये मतलब ये इसके बाल लंबे क्यों हैं? तो बोला कि अगर वो आया या अगर यहाँ आ जाए तो मैं उसके बाल काट दूँ। तो मतलब उसी तरह मतलब उसने बुजुर्ग आदमी ने कहा कि मतलब आप भगवान के मंदिर में मतलब जो उनका स्थान है वहाँ जाओ तो सही, ये मतलब ये जो कठिनाइयाँ हैं, ये जो प्रॉब्लम्स हैं, बाकी में सॉल्व होती हैं सर। और मैंने इवन आप भी कहते हो कि मतलब अगर आप अपना समय निकाल के आज पंद्रह पंद्रह बीस मिनट जो भी है मेडिटेशन आप मंदिर जाके कर सकते हो। और मुझे बाकी में बहुत ही अच्छा लगता है मंदिर में जाना। तो मैं इसलिए बोल रहा हूँ अगर आप मंदिर नहीं जा सकते तो आप एक बार Impetus Gurukul जरूर आ जाइए, आपकी लाइफ बन जाएगी। डैम श्योर बोल रहा हूँ सर, आपकी लाइफ बन जाएगी गाइस। और मैं आज बहुत ही खुश हूँ, मेरी ऑल इंडिया रैंक 486 आई है। और एक और मतलब छोटी सी बात बोलना चाहूँगा कि अपने मैथ्स में एक परमुटेशन और कॉम्बिनेशन नाम का एक चैप्टर रहता है। तो अगर मैं आप लोगों से उसका यूज पूछूं तो मतलब आप लोगों ने उसमें क्वेश्चंस पढ़े होंगे कि इसमें आ, मतलब जो डिजिट्स बनाए जाते हैं, मतलब जो जो गाड़ियों के नंबर्स वगैरह लिखे रहते हैं तो इनका यूज इसमें होता है और बहुत सारे भी चीज़ें हैं। लेकिन मैं एक आपको मतलब स्टडी के दौरान मैंने मतलब ये महसूस किया, मतलब मैं परमुटेशन कॉम्बिनेशन मतलब सरस सर ने बहुत ही अच्छे तरीके तरीके से पढ़ाया है। और मैं thank you so much sir.
Thank you ANUJ. ANUJ, आपने काफी सारी अच्छी बात बताई। देखिए, एक चीज हमेशा होती है, Impetus Gurukul की एक परंपरा है कि हर एक हर एक को आगे बढ़ा।
जी
जैसे आपको आपके जूनियर ने बताया है ना, आसिफ जिसकी 197 रैंक है, आपको उसने बताया, पर यही इम्पेटस की खूबी है कि हर एक दूसरे को कोई मदद करता है।
जी जी। हाँ। हाँ।
दूसरी बात, आपने उसके बाद पढ़ाई की और आपकी रैंक भी आई और आपको सब समझ में आ गया।
हाँ।
और दूसरा, ये परम्यूटेशन की जो आपने बात बोली ना, ये बहुत गहरी बात है, जिसको समझ में आ जाए।
जी सर।
देखिए किसका क्या नजरिया होता है। देखिए इसने टॉपिक मैथ्स को पढ़ के इसको अपने जीवन में लिया। मैं वैसे ही बोलता हूँ मैथ्स हमारी लाइफ है कि अगर आप कोई चीज रिपीट नहीं कर रहे हैं तो उसके केसेस और रिपीट कर रहे हैं उसके केसेस में डबल ट्रिपल कितना भी अंतर हो सकता है। तो इसका मतलब ये हुआ, रिपीटेशन अलाउड का मतलब था आप टॉपिक का रिवीजन कितनी बार कर रहे हैं। आपने सारे टॉपिक एक एक बार कर लिया और उसी को जितने बार रिवीजन करोगे उतना फायदा मिलेगा। तो काफी अच्छी बातें बताई आपने। अब मैं आपको यही बोलूंगा कि जो आपने यहाँ पे लर्न किया है सक्सेस जर्नी में, इसको बनाए रखना। आपको तो आगे बढ़ना ही है और भी लोगों को आगे बढ़ाना है।
हाँ सर।
सोचो कि जैसे आसिफ यहाँ आ गया, उसने बीसीए ज्वाइन कर लिया, इसको पता चल गया।
मुझे उसको हाँ।
यही चीज पहले अगर आपको कोई ने बताई होती तो शायद हो सकता आप भी पहले आ गए होते।
हाँ। हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
तो इस चीज को बनाए रखना। All the best once again, congratulation.
जी। और मैं ये जो 486 मेरी जो ऑल इंडिया रैंक आई है, इसका क्रेडिट सरस सर को देना चाहूँगा सर पूरा। आप sir
Thank you बेटा, all the best.
Thank you sir.